करीब 6 महीने पहले महरास्ट्र में महाविकास अघाडी गठ बंधन बना यानी शिप सेना राकमपा और कॉंग्रेस लेकिन अब 6 महीने के भीतर ही इस गठ बंधन में दरार पढ़ने की खबर आने लगी है चर्चा है बड़े फैसलों से कॉंग्रेस को दूर रखने में पार्टी के कई नेता मुख्यमंत्री उद्दफ ठाकरे से नरास चल रहे हैं इस बात को एक बार फिर मंगलवार की दोपहर बल मिलता हुआ नजर आया जब शिप सेना के मुखपत्र सामना में कॉंग्रेस के दो नेता अशोक चोहान और बाला साहे थोराट पर सीधा निशाना साथा गया ऐसे में विपक्ष भी अटाक मोड में आ गया है भाजपा की योड से कहा गया है महाविकास अगाडी के नेताओं को महरास्ट में कॉरोना वाइरस से जान कवाते लोगों की फिक्र नहीं है उसे केवल कुरसी की चिंता है आपको बता दे सामना की संपादकिये में कॉंग्रेस पर निशाना साथा गया है लिखा गया है खाट पर बैठे अशोग चौहान ने भी इंडियन एक्स्प्रेस को साक्षतकार दिया और उसी संयम से कुरकुराय सरकार को कोई खत्रा नहीं लेकिन सरकार में हमारी बात सुनी जाए प्रशासन की अधिकारी विवात पैदा कर रहे हैं हम मुख्यमंत्री से बात करेंगे अब ऐसा तैह हुआ है कुरकुर की अवाज वाली खाट के दोनों मंत्री महोद्यें मुख्य मंत्री से मिलकर अपनी बात कहने वाले है मुख्य मंत्री उनकी बात सुनेंगे और निर्डे लेंगे सवाल ये उड़ता है कॉंग्रेस क्या कहना चाहती है राजनीती की ये पुरानी खटिया क्यों कुरकुर की अवास कर रही है हमारी बात सुनों का क्या मतलब है ये भी सामने आ गया है थोराट और चोहान दिगज नेता है जिनने सरकाल चलाने का बड़ा अनुभव है आपको बता दें कॉंग्रेस शिपसेना के बीच विवाद में मुंबई कॉंग्रेस के पूरवध्यक्ष संजे निरूपम का बयान सा पिषए नहीं होती कॉंग्रेस के मंतरी मुख्य मंतरी से मिलने का समय मांग रहे हैं मुख्य मंतरी उन्हें चोड़ कर सबसे मिल रहे हैं सत्ता के मुह में कितना जेल ना यहां महागट बंदन में आई दरार पर भारत onion tap पार्टी जमकर कटाक्ष कर रही है फाजपा के प्रवक्ता राम कदम कहते हैं यह लोग पुरानी खाट की आवास पर बात कर रहे हैं लेकिन दुख की बात यह है इन्हें महारास्ट के अस्पतालों में बैट की कमी के चलते कोरोना मरीजों की मौत की कोई चिंता नहीं है महाविकास आगाडी सिर्फ खाट और कुर्सी के बारे में सोचने में मश्कूल है ये भी सोचने वारी बात है कि इतनी बेज़ती के बाद कॉंग्रेस और राकंपा में कोई आत्म सम्मान बचा है या नहीं महारास्ट चीन बन गया है कॉरोना के मामले में और ये लोग आपस में लड़ने में मश्कूल है SPN 9 News से मेघा की रिपोर्ट